देश में आजकल कृषि कानूनों को लेकर हो हल्ला चला हुआ है। पिछले तीन महीने से दिल्ली में कृषि कानूनों को लेकर किसान धरने में बैठे हुए हैं। वहीं टूल किट का मामला भी आजकल काफ़ी तूल पकड़ा हुआ है। इन सब विषयों के ऊपर हम विस्तृत से बात करेंगे। आज एस स्टूडियो के ऑफिस में हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ एडवोकेट एवं हिमाचल स्टेट बार काउंसिल के सदस्य रोहित शर्मा। आइए इनसे बातचीत करते हैं। रोहित जी, पहले तो आपका स्वागत है स्टूडियो में। हम ये आपसे जानना चाहेंगे विस्तार से आज की जो टूल किट मामला है और जो कृषि कानून है, हम सारे पहलुओं पर बात करेंगे। पहले टूल किट मामले में आपसे वो बात करते हैं जो दिशा रवि की गिरफ्तारी हुई थी, थोड़ा सा बताइए इसमें क्या है, ये मामला क्या था और इसमें आगे क्या होना चाहिए।
देखिए, दिल्ली पुलिस का आरोप है कि 26 जनवरी की जो घटना है उसके पीछे टूलकिट का जो इन्होंने क्रिएट की है उसका पूरा पूरा हाथ है। लेकिन अभी तक प्राइमा फेसाई दिल्ली पुलिस से बताने में नाकाम रही है कि 26 जनवरी की जो घटना हुई है उसमें टूलकिट को कैसे इस्तेमाल किया गया है। देखिए, टूलकिट अपने आप में कोई जुर्म नहीं है, टूलकिट बनाना अपने आप में कोई जुर्म नहीं है। टूलकिट एक डिजिटल की है जिसके ज़रिए कोई भी प्रोसेशन, कोई भी आपका रोड मैप किसी प्रोटेस्ट को चलाने के लिए वो क्रिएट किया जाता है। जैसे पुराने टाइम में जो पैम्पलेट्स वगैरह यूज़ करते थे या होर्डिंग्स यूज़ करते थे, वैसे डिजिटल एरा में आजकल सोशल मीडिया के ज़माने में एक टूल किट एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसको हम यूज़ करते हैं और उसके साथ बनाया जाता है। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोटेस्ट को, किसी एजिटेशन को चलाने की रोड मैप बनाया जाता है। अगर उसमें ऐसी कोई एविडेंस है जिससे कि ये जाहिर हो कि छब्बीस जनवरी की घटना से उसको कोई लिंक है, तभी उसके ऊपर कोई ऐसा आरोप बनता है। और मैं तो ये कहूँगा कि जो इन्होंने टूल किट के पीछे जो इन्होंने जो दूसरे अन्य दो आरोपी हैं उनको तो कोर्ट ने वैसे ही ट्रांजिट बेल दे रखा है, तो ट्रांजिट बेल पे वैसे ही उनको अभी टाइम है, वो दोबारा सरेंडर करके अपनी रेगुलर बेल लेंगे। दिशा रवि को इमीडिएट गिरफ्तार करने के पीछे ना कोई ठोस कारण है, ना अरेस्ट की कोई जस्टिफिकेशन बनती है। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि उनकी जो फर्दर कस्टडी जो गई है वो भी जुडिशली प्रॉपर नहीं है। अभी आज उनकी बेल पर फैसला है, मैं कोर्ट की विजडम पे छोड़ता हूँ वो क्या फैसला लेते हैं, लेकिन प्राइमा फेसाई पुलिस ये बताने बिल्कुल नाकाम रही है कि दिशा रवि की गिरफ्तारी के पीछे उनके पास क्या ठोस वजह है।
जो 26 जनवरी की घटना है, वहाँ पे लाल किले पे जो इंसिडेंट हुआ, कानूनी तथ्य क्या कहते हैं, क्या उस घटना के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जो फैक्ट्स उन्होंने पेश किए हैं, उन्होंने कहते हैं कि जो रोड उन्होंने जिस रूट की उन्होंने परमिशन ली थी उस रूट को उन्होंने डिस्टर्ब किया, जो उनका बेसिक एलिगेशन है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि उसके पीछे क्या दिशा रवि का कोई उनसे लिंक है? क्या टूल किट में ऐसा कोई रोड मैप था कि वो उस रूट को डिस्टर्ब करके वहां जाएंगे? Only then she can be held liable. अगर सिंपली हम किसी एक ट्वीट करने पर किसी को गिरफ्तार कर लें, ये तो मौलिक अधिकारों का भी हनन है और किसी के डेमोक्रेटिक अधिकारों पर भी हनन है, और इस तरह की जो प्रैक्टिसेस आजकल हो रही हैं ये बिल्कुल गलत है।
आप कानून भी जानते हैं, एडवोकेट हैं, तो जो पहले कानून कानूनी व्यवस्था थी कृषि कानूनों में वो क्या थी, थी और अब क्या कंफ्यूजन कहाँ हो रहा है जिसकी वजह से एजिटेशन, क्या मानते हैं आप?
देखिए, मैं तो समझता हूँ कि छोटे समय में इसको विस्तार से बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं मुख्य बातों पे दो तीन बातों पे आऊँगा।
देखिए, पुराने सिस्टम में एपीएमसी को इस्टेब्लिश किया गया था और वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ही स्टेट गवर्नमेंट को एपीएमसी एस्टेब्लिश करने के लिए कहा था, तो हर स्टेट में एपीएमसी की व्यवस्था है। पुराने, अब नए सिस्टम में जैसे अभी जो एक्ट्स आए हैं उसमें सिस्टमेटिकली उन्होंने कहा है कि स्टेट जो है हर जगह पे प्राइवेट मंडीज अलाउ करेगी। प्राइवेट मंडी आने से डायरेक्टली क्या नुकसान होता है वो देखने वाली बात है, क्योंकि उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बिल में प्रावधान रखा है कि स्टेट गवर्नमेंट अपना कोई भी टैक्स उन प्राइवेट मंडीज पे नहीं लगाएगी। तो एक तरफ तो आप उनको जो एपीएमसी है उस पर तो टैक्सेस लगाते हैं, दूसरी तरफ आप प्राइवेट मंडी को बिना टैक्स एस्टेब्लिश करेंगे तो नेचुरली एपीएमसी बिल्कुल बर्बाद हो जाएँगी, वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगी ना कम्पीट कर पाएँगी। अगर कम्पीट करना है दोनों को लेवल प्लेइंग फील्ड देनी पड़ेगी। टैक्स रखिए तो दोनों को रखिए, अगर टैक्स मत नहीं रखना तो दोनों से हटा दीजिए। एक तो पहला तो सिस्टम ये है। दूसरा जो मेन विरोध का कारण है एमएसपी, जो हम जिसे न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं। मैं तो ये कह सकता हूं कि सरकार को चाहिए था कि एमएसपी का दायरा थोड़ा बढ़ाए। दायरा बढ़ाना तो बहुत दूर है, उन्होंने पिछला दायरा भी खत्म कर दिया है। पहले ही एमएसपी में, मैं खासतौर पे इस पर जोर देना चाहूँगा, हिमाचल एक बागवानी क्षेत्र है, पहले ही इस एमएसपी में जो फल सब्जियां हैं वो उस दायरे के बाहर हैं, उनके ऊपर कोई एमएसपी नहीं है। और यहाँ पर ये जो अभी नए कानून है उसमें एमएसपी का प्रोविज़न ही कोई नहीं रखा गया है। हालांकि सरकार की तरफ से, सरकार की तरफ से ऐसा एक एश्योरेंस दिया गया है कि हम एक रिटर्न उनके साथ कर लेंगे कि हम एमएसपी देंगे। ये कोई ठोस और एक कोई आ, कह सकते हैं स्थायी तौर पर उसका हल नहीं है। उसके पीछे रीज़न ये है, उसके पीछे व्यवस्था ये होनी चाहिए कि जो उन्होंने एक्ट और कानून बनाए हैं उसमें एमएसपी जो है by way of notification, by way of amendment, उसमें एमएसपी का स्पेसिफिक प्रोविजन होना चाहिए। और एमएसपी को तय करने के पीछे कोई ऐसा नहीं है, सरकार का ही अपना एक सीएसीपी एक कमीशन है, कॉस्ट ऑन एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक कमीशन है जो सेंट्रल लेवल पर एमएसपी तय करता है, वो सरकार का ही है। तो क्या सरकार उस सीएसीपी को खत्म कर देगी? क्या जो ये इंस्टीट्यूशन इंडिपेंडेंटली एस्टेब्लिश है उसको भी खत्म कर देगी? और वो एमएसपी यही सरकार की जो कैबिनेट कमेटी इकोनॉमिक अफेयर्स की होती है वो उसको फाइनल रिकमेंडेशन करती है। तो क्या कल को कैबिनेट कमेटी इकोनॉमिक अफेयर्स में ये चीज़ें सारी खत्म हो जाएंगी? तो ये एक बहुत ही जायज़ और बहुत ही किसानों की बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं कि एक लॉन्ग स्टैंडिंग एक डिमांड रही है। इस चीज़ को एब्सोल्युटली ख़त्म करना है ऐसे कानून को लाकर, ये बिल्कुल गलत है।
आप क्या मानते हैं किसान कहाँ डर रहे हैं, डर क्या है किसानों के मन में?
देखिए, किसानों का डर जायज़ है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कानून कब लाया गया, अगर आप इसको ढंग से देखें तो जून महीने में 2020 में एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया, जब पूरे देश में कोरोना महामारी थी, पूरे वर्ल्ड इससे जूझ रहा था। ऐसे समय में इस व्यवस्था को, इन कानूनों को ऑर्डिनेंस के लाया किया। उसके बाद क्योंकि ऑर्डिनेंस में प्रोविज़न है कि विद इन सिक्स मंथ आपको पास कराना होता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस जल्दबाजी में, क्योंकि विद इन सिक्स मंथ इसको पास कराना था, इसको लोकसभा में रखा। लोकसभा में उनका नंबर है, मेजॉरिटी है, उन्होंने पास करा लिया। लेकिन मैं जोर देकर इस बात को कहूँगा, राज्यसभा में एनडीए की माइनॉरिटी है, वहाँ उनके 212 सांसद हैं जबकि उनको 222 चाहिए। उन्होंने राज्यसभा में इसको वॉइस वोट के जरिए पास कराया, जो कि बिल्कुल गलत है।
अगर ये लोकसभा में मेजॉरिटी में पास हो सकता है तो राज्यसभा में भी मेजॉरिटी से पास हो सकता है। मैं ये कहूँगा कि सरकार को इस बात का डर क्या है? कानून में ऐसा प्रावधान है कि अगर कोई बिल एक पार्लियामेंट में फेल होता है, दूसरे पार्लियामेंट में पास होता है, तो जब ज्वाइंट सेशन कर सकते हैं। अगर इनको इतना कॉन्फिडेंस है कि मेजॉरिटी हमारे साथ है तो ज्वाइंट सेशन दोनों हाउस का बुलाया जाता, उसमें जिसकी मेजॉरिटी होती है वो पास करा लेते। और यहाँ तक आप किसानों की बात छोड़िए, हरसिमरत कौर बादल जो उनकी कैबिनेट की सहयोगी हैं, मंत्री रही हैं, उन्होंने किस बात का इस्तीफा दिया है? अगर किसान उनके उसकी बात को नहीं समझ पा रहे, वो अपने कैबिनेट मिनिस्टर को क्यों नहीं समझा पाए कि इस कानून में किसानों के लिए क्या बेहतरी है? जब अपने ही कैबिनेट के लोग, अपने ही सरकार के सहयोगी इस बात से संतुष्ट नहीं है कानून किसानों की बेहतरी के लिए, आम जनता और किसानों की तो आप बात छोड़ दीजिए, उनका डर बिल्कुल जायज़ है।
रोहित जी, अगर कानून के दायरे से बात करें, जो हिंसा हुई है पीछे, मौतें हो रही हैं किसानों के लिए, उसके लिए कानून के दायरे से क्या कहना चाहेंगे, कौन जिम्मेदारी किसकी बनती है?
देखिए, वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है हमारे संविधान में। निश्चित तौर पर जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, सरकार के जो नुमाइंदे हैं उनकी जिम्मेवारी तय होनी चाहिए। इस देश में किसान, आपने देखा होगा सुसाइडल रेट्स में इनका बहुत ज़्यादा सूखा पड़ता है, वो सुसाइड कर लेते हैं। आप मुझे बताइए, ये पहला वाक्य है जहां पर एक तरफ स्टेट का कहना है, गवर्नमेंट का कहना ये है कि हमने कानून किसानों की बेहतरी के लिए बनाए हैं और किसान दूसरी तरफ मर रहे हैं और मरने की तादाद को कम नहीं है। तो इसके पीछे अगर आप इस बात को समझें और इस बात को गंभीरता से देखें कि ये कैसा कानून है, कैसी व्यवस्था लाने जा रहे हैं जिसमें किसान अपने आप अपनी जान को दांव पे लगा रहे हैं और वहाँ पे उनकी मौतें हो रही हैं और आए दिन इस पे मामला तूल पे तूल पकड़ रहा है और किसी न किसी तरीके से मैं समझता हूँ कि दिशा रवि की जो गिरफ्तारी है उस इशू को लोगों का ध्यान आवंटित करने के लिए की गई है, जो कि बिल्कुल गलत है। और किसानों को रियल मायने में जो चीज़ उनको देनी चाहिए उसमें बहुत कोई लंबा चौड़ा नहीं है, लेकिन अगर आप उसमें ज़रा बारीकी में जाएं तो दो तीन बातें ऐसी हैं जिससे लोगों में बिल्कुल एक कह सकते हैं कि एक, एक इनसिक्योरिटी पैदा हुई है, जिसमें दो तीन चीज़ें मैं मुख्य तौर पे अहम पे नोट करूंगा। पहली बात ये कि इन्होंने जो ये किसान बिल बनाए इसमें कोई कोर्ट की इंटरवेंशन नहीं रखी है। कल को मान लीजिए कि किसान के साथ धोखा होता है तो उन्होंने एक एसडीएम के पास एक जॉइंट कॉन्सुलेशन बोर्ड है और उसके बाद एक अपील डीसी में रखी है। मैं ये कहता हूँ, मैं ये नहीं कहता कि आप इसको कोर्ट्स में इंटरवेंशन दो, कोर्ट की जुडिक्शन दो, लेकिन there should be separate tribunal. अगर सर्विस के बन सकते हैं, लेबर इंडस्ट्रीज़ के बन सकते हैं, तो किसानों के लिए भी सेपरेट ट्रिब्यूनल बन सकते हैं। उनको एक सेपरेट ट्रिब्यूनल्स मिलने चाहिए जहां उनको लगे कि जब उनकी मांग पूरी नहीं की जाएगी या उनको कोई धोखा होगा या उनके साथ कोई बात होगी तो उनकी सुनवाई ट्रिब्यूनल में की जाए, जिसमें एमिनेंट पर्सन्स, जो लॉ नोइंग पर्सन्स हैं और जो थोड़े से सोशली एग्रीकल्चर से जुड़े हैं, उन लोगों को डालना चाहिए। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि जो एमएसपी है उसको इमीडिएट तौर पर बाय नोटिफिकेशन इसमें लाना चाहिए था, जो कि नहीं लाए हैं। अगर ये चीज़ नहीं लाते हैं तो ये इमीडिएटली ये जो कानून है इनको वापस लेने चाहिए। तीसरी बात, अगर ये एपीएमसी प्राइवेट मंडीज को ऐसे ही लॉ करेंगे बिना टैक्सेस के साथ, तो इस टैक्स इमीडिएटली इन कानूनों को बिल्कुल वापस लेना चाहिए। ये एपीएमसी को बर्बाद करने का स्टेप है। चौथी बात कि जो ये इस कानून में जो भी इस दायरे के तहत जो भी इन्होंने सिस्टम में क्रिएट किया है और लोगों को विश्वास दिलाने की बात की है कि इसमें किसानों की ज़मीन नहीं जाएगी, किसानों का हम कोई ज़मीन को कोई हस्तांतरित एक्वायर नहीं करेंगे। देखिए, जो कॉरपोरेट है वो पढ़ा लिखा है और इन्फ्लुएंशियल है, उनके एग्रीमेंट बहुत बड़े बड़े वकील बनाते हैं। जो हिंदुस्तान का किसान है वो इतना एफिशिएंट नहीं है कि उस कॉन्ट्रैक्ट की टेक्निकलिटी को समझ पाए। तो इसलिए ना तो इन्होंने ऐसा कोई प्रोविज़न इस एक्ट में किया है कि कोई ऐसा यूनिफॉर्म, कोई ऐसा एक जैसा कोई फॉर्मेट जो कि लोकल लैंग्वेज में जारी किया हो जिससे किसानों को पता लगे कि हमारा एग्रीमेंट हो क्या रहा है, तो उसमें भी धोखे का बहुत बड़ा चांस है। तो किसी भी तरह से मैं कह सकता हूं कि जो ये तीनों एक्ट्स हैं व्यवहारिक नहीं हैं, चाहे वो हम इन दो एक्ट्स की बात करें। एक और तीसरा एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है जिसमें उन्होंने यहाँ तक इसमें एक रिलैक्सेशन कर दी है अमेंडमेंट से कि जो पहले भंडारण को लेकर के, स्टॉक को लेकर के जो एक पहले लिमिट हुआ करती थी, तो अब उन्होंने कहा कि एक्सट्रीम जो अर्जेंसी होगी, कोई ऐसा कोई नेचुरल कैलेमिटी होगी, ओनली then government उसको रेगुलेट करेगी, अदरवाइज उन्होंने फ्री हैंड दे रखा है मार्केट में। तो ऐसी फ्री मार्केट फ्री हैंड देंगे ओपनली, तब तो ये होर्डिंग बढ़ेगी, जमाखोरी बढ़ेगी, भंडारण की कोई अनलिमिटेड क्षमता होगी, जो प्राइस मैनिपुलेट करने की उसमें पूरे पॉसिबिलिटी हैं। तो इन शंकाओं से इनको नकारा नहीं जा सकता और ये शंकाएं ऐसी नहीं हैं। आप देखें इस एजिटेशन में बढ़ चढ़कर दिल्ली सुप्रीम कोर्ट की जो बार एसोसिएशन है उन्होंने इसमें हिस्सा लिया, पंजाब की बार एसोसिएशन ने हिस्सा लिया, हिमाचल प्रदेश की जो बार काउंसिल है उन्होंने हमारी व्हाट्सएप के थ्रू मीटिंग हुई थी, उसके थ्रू हमने रेजोल्यूशन पास किया। आप मेरे को बताइए, जो कानून जानने वाले हैं वो भी इसका विरोध करते हैं, जो कानून नहीं जानने वाले हैं वो भी सड़कों में बैठे हैं, जो किसान हैं वो आए दिन आत्महत्या कर रहे हैं। तो ये किस तरह की वेलफेयर स्टेट बनाने की बात कर रहे हैं, किस तरह से लोगों का वेलफेयर होगा? मैं तो इमीडिएटली यही कह सकता हूँ कि कानून जानने के नज़रिए से भी और एज ए सिटीज़न मैं इन तीनों ही बिलों का विरोध करता हूँ। और जो मैंने इसमें बातें बताई हैं इनके ऊपर अगर ये गौर नहीं करते हैं या ये गौर करने का जैसे इन्होंने अभी तक कोई ऐसी दिखाई नहीं कि गवर्नमेंट इसमें सीरियस है, तो इमीडिएटली इन तीनों कानूनों को स्क्रैप करना चाहिए।
रोहित जी, बार स्टेट बार काउंसिल के आप मेंबर हैं, इस मामले में हिमाचल स्टेट बार काउंसिल क्या स्टेप लेने वाली है?
देखिए, हमने आ, क्योंकि पीछे कोविड में हमारी मीटिंग्स नहीं हो पाई हैं, तो जो भी पीछे मीटिंग्स हुई हैं व्हाट्सएप के ज़रिए हुई हैं, या तो वीडियो कॉल से हुई हैं या व्हाट्सएप के ज़रिए। एक इसको लेकर भी एक व्हाट्सएप के ज़रिए मीटिंग हुई थी, तो हमने तो उसमें फार्म बिल्स को अपोज़ किया था। जो मैंने बातें रखी हैं इन्हीं को बंदे रखते हुए हमने इसको अपोज़ किया है। और अगर ज़रूरत पड़ी, जैसे कि बाकी लोग इसमें इन्वॉल्व हुए हैं, कोई कोर्ट्स में गए हैं, लेकिन अभी इस करके बार काउंसिल है या बार एसोसिएशन है या और कोई हैं, इस करके कोई कानूनी रास्ता नहीं अपना रहे हैं, क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसमें स्टे कर रखा है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन को उन्होंने गवर्नमेंट को बोला है कि इसको थोड़ा सा रिकंसिडर करिए और कोई बात इसमें बनाइए। हम देखेंगे, अगर कोई बात नहीं बनती है और इस तरह से ही बातें चलती रहेंगी तो निश्चित रूप पे कोई ना कोई इसमें बड़ा स्टेप लिया जाएगा।
बातचीत करने के लिए धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ हिमाचल स्टेट बार काउंसिल के सदस्य रोहित शर्मा, जिन्होंने जो कृषि कानून बिल है और जो एजिटेशन दिल्ली में चला हो उसकी बिल्कुल बारीकियों पर जानकारी दी है और हमें भी लग रहा है कि ये जानकारी बेहद ही महत्वपूर्ण होगी और लोगों को भी इससे बेहद फ़ायदा हो, क्योंकि अक्सर जो लोग हैं वो किसी को भी इतनी बारीकी से पता नहीं था कृषि कानून क्या था पहले और इस कृषि कानून में क्या होना चाहिए, इसमें क्या संशोधन करने की ज़रूरत है और इसमें क्या आगे होना चाहिए। तो फिलहाल आपको सभी को इससे जानकारी मिली होगी। एचटूडे के लिए HAMIRPUR से जसवीर कुमार।